श्राम हिंदुस्तान जैसे कि आप सब जानते हैं, कि हमारी से हमारा देश जो जूज रहा है इस वक्त और वाइरस इसी के चलते हमारा देश जो है वो काफी ज्यादा परेशान है इसी के दूरान एक और ख़वर आप सब को पता चली होगी कि जो निर्मन हत्या हमारे संतों की की गई एक संद हमारे जो 70 वरश के थे और एक 35 वरश के थे उनके साथ एक उनका चालक भी था ड्राइवर भी था उसकी भी हत्या कर दी गई और में महराश्टा सरकार से कहना चाहता हूं कि हमेशा सिर्फ सेना बात करती हुई है संदों के हिद में आज आपकी सरकार में हमारे संतों की हत्या कर दी गई और वो वीडियों देखी नहीं जाती है हमारे 70 साथ के वजुर्ग जब उनके सर पे डंडा पड़ा उन्हें हाँ जोड़े हुआ थे हाँ जोड़के बोल रहे हैं आप लोग क्या कर रहे हो ठीक हम मार लेते हैं आपको शंका होई कहीं य पुलीस वेरिफाइब करेगी कि यह चोर है डकेट है कौन है आपको यह अधिकार किस ने दिया कि आप मार मार के मार मार के उनकी हत्या ही कर दे और जितने भी लीडर वहां पर खड़े हैं शर्म आनी चाहिए ऐसे लीडरों को ऐसे नेताओं को जो अपनी आंखों के सामने खड़े होकर के तर्माशा देख रहे हैं और जाब पुलीस के पास गये वहां पर फॉरच की चोकी थी उनके अंदर जब संतों को ले जाया गिया उस चोकी से बाहा निकालकर पुलीस वालों के सामने हमारे संतों को मारा गया महारास्त्रा पुलीस नाकाम रही और खुद उ समाज उसका पालन कर रहा है तीन मही में यदी अच्छा निर्ने नहीं लिया गया उसके बाद संसमाज आंदोलन में उतरेगा उसके परिनाम सही नहीं होगे जैश्री राव